नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका खुशियों के त्यौहार में। यहाँ हम त्यौहार की तैयारी से पूजा की थाली तक का सफ़र पूरा करेंगे। आज की वीडियो में जानिए नवरात्रि के नौ दिनों में माता रानी को किन पकवानों का भोग लगाने से माँ दुर्गा प्रसन्न होंगी। साथ ही शारदीय नवरात्रि में नौ दिन के भोग में जरूर शामिल करने हैं ये नौ फल, जिनसे मिलेंगे चमत्कारी लाभ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें दोस्तों, और अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें। नवरात्रि के नौ दिन हर किसी के लिए बेहद खास होते हैं। साल भर में दो बार माता रानी नवरात्रि में लोगों के घरों में पधारती हैं। अब कुछ ही दिनों में शारदीय नवरात्रि की शुरुआत होने वाली है। उदया तिथि के आधार पर इस साल शारदीय नवरात्रि 15 अक्टूबर 2023 से शुरू होगी। वहीं इसका समापन 23 अक्टूबर को होगा और 24 अक्टूबर को दशमी तिथि का पर विजयादशमी मनाई जाएगी। नवरात्रि के पहले दिन कलश स्थापना के साथ नौ दिनों के लिए माता रानी की आराधना की शुरुआत होती है। अगर आप इन नवरात्रि में माँ दुर्गा को खुश करना चाहती हैं तो शारदीय नवरात्रि के इन खास नौ दिनों में आप माता रानी को उनकी प्रिय चीज़ों का भोग लगाकर प्रसन्न कर सकती हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी उन चीज़ों के बारे में जिनका भोग आप माता रानी को लगा सकती हैं। इन चीज़ों को आप आसानी से घर में बना सकते हैं। फूलों के अलावा देवी आराधना में फलों का भी विशेष स्थान है। नवरात्रि में देवी के प्रिय फलों को निश्चित संख्या में भेंट करने से विशेष वरदान की प्राप्ति होती है। प्रतिदिन माता को उनका प्रिय फल एक निर्धारित संख्या में चढ़ाना चाहिए। मान्यता है कि आराधना में भोग जरूर चढ़ाए जाते हैं। यदि भोग आराध्य के प्रिय हो तो भक्तों की कामना आराध्य जल्दी सुनते हैं। भक्ति में सर्वाधिक शुद्धता और निस्वार्थ भाव आराध्य को पसंद होता है। देवी आराधना में माता भक्त की निश्चल भक्ति से ही प्रसन्न हो जाती हैं, लेकिन यदि माता को उनके प्रिय फल और भोग चढ़ाए जाए तो आराधना में दुगना फल मिलता है। फल की प्रियता के साथ इसमें संख्या भी विशेष महत्व रखती है। पहला दिन हिंदू पंचांग के अनुसार 15 अक्टूबर 2023 रविवार को अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है। नवरात्र के पहले दिन माँ दुर्गा के शैलपुत्री स्वरूप की पूजा की जाती है। इस दिन माता को गाय के दूध से बने पकवानों का भोग लगाया जाता है। इस दिन आप माता रानी को कलाकंद का भोग लगा सकती हैं। गाय के दूध से बनी मिठाई माता रानी को काफ़ी पसंद है। पिपरमिंट युक्त मीठा मसाला पान, अनार और गुड़ से बने पकवान भी देवी को अर्पण किए जाते हैं। वहीं फल में देवी शैलपुत्री को एक अनार का फल जरूर चढ़ाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि अनार चढ़ाने से देवी जल्द प्रसन्न होती हैं। अनार उनका प्रिय फल भी माना जाता है। दूसरा दिन, नवरात्र के दूसरे दिन माँ दुर्गा की ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा होती है।
हिंदू पंचांग के अनुसार 16 अक्टूबर 2023 सोमवार को आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीय tithi है। माता रानी को चीनी और मिश्री का भोग लगाया जाता है। नवरात्रि के दूसरे दिन आप माता ब्रह्मचारिणी को चीनी से बने पंचामृत का भोग लगाकर उसे प्रसाद के तौर पर बांट सकते हैं। देवी को इस दिन पान सुपारी भी चढ़ाए। इस दिन प्रसाद के तौर पर देवी को दो सेब का भोग लगाया जाता है। तीसरा दिन हिंदू पंचांग के अनुसार 17 अक्टूबर 2023 मंगलवार को आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया tithi है। तीसरे दिन देवी चंद्रघंटा को दूध या दूध से बनी चीज़ें अर्पित करनी चाहिए। माता चंद्रघंटा की पूजा में आप दूध से बर्फी बनाकर इसका भोग लगा सकते हैं। इसको प्रसाद में बांटना भी सही विकल्प है। गुड़ और लाल सेब भी मैया को बहुत पसंद है। ऐसा करने से भी सभी बुरी शक्तियां दूर भाग जाती हैं। देवी चंद्रघंटा को तीन केले भी अर्पण करें। चौथा दिन हिंदू पंचांग के अनुसार 18 अक्टूबर 2023 बुधवार आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी tithi है। चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है। चौथे दिन माता के चौथे स्वरूप यानी इस दिन देवी कुष्मांडा की पूजा होती है। इनकी उपासना करने से जटिल से जटिल रोगों से मुक्ति मिलती है और सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। इस दिन माता को मालपुए का भोग लगाते हैं। इसे बनाना बेहद आसान है। चौथे दिन देवी कुष्मांडा को चार नाशपाती का भोग लगाया जाता है। पांचवा दिन हिंदू पंचांग के अनुसार 19 अक्टूबर 2023 गुरुवार को आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी tithi है। पांचवें दिन माँ स्कंद माता की पूजा का विधान है। नवरात्र के पांचवें दिन देवी स्कंद माता की की गई पूजा से भक्तों की समस्त इच्छाओं की पूर्ति होती है। नवरात्र के पांचवें दिन देवी को लगाएंगे केले का भोग या फिर इसे प्रसाद के रूप में दान करें। माँ स्कंद माता को वैसे तो केले का भोग लगाया जाता है, लेकिन अगर आप कुछ अलग बनाना चाहते हैं तो केले की फलाहारी चाट बना सकती हैं। इस दिन बुद्धि में वृद्धि के लिए माता को मंत्रों के साथ छः इलायची भी चढ़ाएं। फल में देवी स्कंद माता को अंगूर के पांच गुच्छे चढ़ाएं। छठा दिन हिंदू पंचांग के अनुसार अक्टूबर 20, 2023 शुक्रवार को आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की षष्ठी tithi है। छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा की जाती है। छठे दिन देवी कात्यायनी की आराधना से धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। शहद का भोग लगाकर माँ कात्यायनी को प्रसन्न किया जाता है। माँ कात्यायनी को पान का भोग लगाना बेहद शुभ होता है। ऐसे में आप घर पर पान की खीर बनाकर इसका भोग लगा सकती हैं। कात्यायनी माता को फल में छह अमरूद भी अर्पित कर उन्हें प्रसन्न करें। सातवां दिन हिंदू पंचांग के अनुसार 21 अक्टूबर 2023 शनिवार को आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी tithi है। नवरात्र के सातवें दिन कालरात्रि की पूजा की जाती है। भूत प्रेतों से मुक्ति दिलवाने वाली देवी कालरात्रि की उपासना करने से सभी दुख दूर होते हैं।
नवरात्रि के सातवें दिन अगर गुड़ से बनी मिठाई का भोग आप माता कालरात्रि को लगाएंगी तो इससे जरूर माँ प्रसन्न होंगी। गुड़ की खीर खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगती है। नवरात्र के सातवें दिन सात चीकू का प्रसाद लगाएं। आठवां दिन हिंदू पंचांग के अनुसार 22 अक्टूबर 2023 रविवार को आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी tithi है। नवरात्र के आठवें दिन महागौरी के स्वरूप का वंदन किया जाता है। इस दिन देवी को नारियल का प्रसाद चढ़ाने से घर में सुख समृद्धि आती है। नवरात्रि की अष्टमी के दिन माता महागौरी को नारियल की बर्फी का भोग लगा सकते हैं। माता रानी को नारियल से बने पकवान काफ़ी पसंद होते हैं। महागौरी की पूजा करने के बाद पूरी, हलवा और चना कन्याओं को खिलाना शुभ माना जाता है। महागौरी को फल में शरीफा का प्रसाद चढ़ाएं। इनकी पूजा से संतान संबंधी सभी परेशानियों से छुटकारा मिलता है। नवरात्र के आठवें दिन आठ शरीफे का प्रसाद चढ़ाएं। नौवां दिन हिंदू पंचांग के अनुसार 23 अक्टूबर 2023 सोमवार को आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की नवमी tithi है। इस दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा का विधान है। नवरात्र के आखिरी दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। माँ सिद्धिदात्री को जगत को संचालित करने वाली देवी कहा जाता है। इस दिन सूजी का हलवा, पूरी और काले चने का भोग लगाना सबसे शुभ होता है। नवरात्र के आखिरी दिन माँ सिद्धिदात्री को नौ संतरे का प्रसाद लगाना शुभ माना जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक करें, कमेंट करें। अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर ले। इससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। जय माता दी।